हेलो बच्चों, आज हम ऑसिलेशन चैप्टर का एक्सरसाइज का 13.5 क्वेश्चन करने वाले हैं। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन में क्या कह रहा है यहाँ पे, a particle is in linear simple harmonic motion between two points A and B. देखो एक पार्टिकल यहाँ पे ए से लेकर के बी पॉइंट के बीच में क्या कर रहा है, लीनियर सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहा है, और यहाँ इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस दे रखा है वो 10 सेंटीमीटर अपार्ट हमें गिवन है। तो जैसे मान लो ये ए पॉइंट है, ये आपका ए है और ये आपका बी है, ठीक है। तो यहाँ पे पार्टिकल क्या कर रहा है, simple harmon linear simple harmonic motion कर रहा है, ऐसे टू एंड फ्रो मोशन कर रहा है। तो ये एक एक्सट्रीम पॉइंट है, ये दूसरा एक्सट्रीम पॉइंट है, तो यहाँ पे क्या होगा, आपका मीन पोजीशन होगा। लेकिन यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस 10 दे रखा है, तो ये आपका यहाँ से लेकर के ये मीन है, ठीक है, ये मीन पोजीशन है, ये एक्सट्रीम पोजीशन है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक 5 हो जाएगा और यहाँ से लेकर के यहाँ तक 5 हो जाएगा। इतना आपको समझ में आ रहा होगा। ए एंड बी, ए से लेकर के बी तक क्या है, 10 सेंटीमीटर अपार्ट है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक 10 सेंटीमीटर अपार्ट है। आगे कह रहा है take the direction from A to B as positive direction. तो उसका कहने का मतलब यह है, देखो बच्चों, ये ए और ये बी है ना, तो ए से बी की तरफ अगर ये वाला डायरेक्शन हुआ, इस वाली डायरेक्शन को ए से लेकर के बी, ए से लेकर के बी मतलब इस वाली डायरेक्शन को मुझे पॉजिटिव कंसीडर करना है, समझ में आ रहा है। तो अगर मैं इस डायरेक्शन को अगर पॉजिटिव ले रहा हूं तो इस वाली डायरेक्शन को कैसा लूंगा, नेगेटिव लूंगा। बस यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इसमें। इस क्वेश्चन में बस डायरेक्शन का ही खेल है, बाकी कुछ नहीं है। क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल है, बस अगर आप डायरेक्शन सही तरीके से नहीं लोगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्वेश्चन में हमें कह रहा है take the direction from A to B as positive. तो अगर ए से लेकर के बी तक को अगर पॉजिटिव लिया गया है तो जस्ट उसका जो अपोजिट होगा बी टू ए, वो क्या होगा आपका नेगेटिव ही तो होगा। तो ए से लेकर के बी मतलब ये वाला डायरेक्शन हमें पॉजिटिव लेना है, और बी से लेकर के ए ये वाला डायरेक्शन मुझे क्या लेना है, नेगेटिव लेना है, ठीक है। तो इसी पे बेस्ड है क्वेश्चन, बाकी कुछ नहीं है क्वेश्चन में स्पेशल। अब आगे क्या कह रहा है हमें, हमें and give the sign of velocity, acceleration and force on the particle when it is at end A. देखो यहाँ पे हमें कुछ केसेस दे रखे हैं, at end A, at end B. तो पार्टिकल जब एंड ए पे होगा तो हमें वेलोसिटी, एक्सेलरेशन और फोर्स के लिए साइन बताना है कि साइन क्या होगा, पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, ये चीजें हमें बतानी है, ठीक है। तो चलिए पहले इस वाले को सॉल्व करते हैं, एट दी एंड ए। देखो बच्चों, सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कराने से पहले मैं कुछ बेसिक चीजें आपको बता देता हूं जो कि आपको पता भी होंगी। देखो अगर मैं आपसे पूछूं बच्चों कि पार्टिकल जब मीन पोजीशन में होता है तो पार्टिकल का वेलोसिटी कितना होता है, क्या आप बता सकते हो? मतलब मिनिमम होता है या मैक्सिमम होता है, बस इतना बता दीजिए। सभी बच्चों को पता होगा कि पार्टिकल जब यहां पे मीन पोजीशन में होता है तो उसका वेलोसिटी मैक्सिमम होता है, समझ में आ रहा है। दूसरी बात, मैं एक और चीज आपसे पूछना चाहता हूं बच्चों, इस, जब भी पार्टिकल एसएचएम करता है तो वहां पे एक रीस्टोरिंग फोर्स भी एक्ट करता है। तो रीस्टोरिंग फोर्स का डायरेक्शन हमेशा क्या होता है, टुवर्ड्स मीन पोजीशन होता है, टुवर्ड्स मीन पोजीशन होता है। कहने का मतलब यह है, ये आपका रीस्टोरिंग फोर्स है, तो रीस्टोरिंग फोर्स का डायरेक्शन हमेशा किधर रहेगा, टुवर्ड्स मीन पोजीशन रहेगा। पार्टिकल भले इस तरफ है, चाहे वो इस मीन पोजीशन के लेफ्ट हैंड साइड में, चाहे वो इस तरफ जा रहा हो चाहे इस तरफ जा रहा हो, लेकिन उस पर जो फोर्स लगेगा ना, चाहे वो यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में कहीं पे भी हो, मीन पोजीशन के लेफ्ट हैंड साइड में हो कहीं पे भी हो, उस पर जो फोर्स लगेगा वो हमेशा इस डायरेक्शन में लगेगा, टूवर्ड्स मीन पोजीशन लगेगा। इतनी नॉलेज आप लोगों को होगी। अब पार्टिकल जब भी इस तरफ होगा, मीन पोजीशन से राइट हैंड साइड में होगा, इस तरफ होगा राइट हैंड साइड में, तो चाहे वो इस तरफ जा रहा है चाहे वो इस तरफ आ रहा है, बस इस तरफ अगर होगा, इस एंड में अगर होगा, तो उस पर जो फोर्स लगेगी ऑलवेज इस डायरेक्शन में लगेगी, टूवर्ड्स मीन पोजीशन लगेगी। समझ में आ रहा है? तो इस वाली डायरेक्शन को हमें क्या लेना है, क्या लेना है? देखो यहाँ पे मैंने इस वाली डायरेक्शन को नेगेटिव कंसीडर कर रखा है जो कि हमें क्वेश्चन में गिवन है, और इस वाली डायरेक्शन को मुझे पॉजिटिव कंसीडर करना है, ठीक है। तो देखो एक और चीज बताता हूं, फोर्स की डायरेक्शन तो इस तरफ है जिसे हम रिस्टोरिंग फोर्स भी बोलते हैं, तो एक्सेलरेशन की डायरेक्शन भी जिधर फोर्स की डायरेक्शन होगी उधर ही एक्सेलरेशन की डायरेक्शन भी होती है, क्योंकि फोर्स is equal to क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, ठीक है। तो फोर्स और एक्सेलरेशन दोनों भाई बहन है, बस ऐसे समझ लीजिए। तो जिधर फोर्स का डायरेक्शन उधर ही एक्सेलरेशन का डायरेक्शन, तो फोर्स एक्सेलरेशन का डायरेक्शन भी इसी तरफ होने वाला है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन अब स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे एक और चीज और बता देता हूं मैं आपको, वेलोसिटी यहाँ पे मैक्सिमम होगी, लेकिन जब पार्टिकल एक्सट्रीम पोजीशन में पहुंचता है, जैसे पार्टिकल इधर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, जब पार्टिकल यहाँ पे पहुंचेगा तो यहाँ पे वेलोसिटी कितनी होगी, यहाँ पे वेलोसिटी जीरो हो जाती है, होनी भी चाहिए, क्योंकि अगर वेलोसिटी यहाँ पे जीरो नहीं होगी तो पार्टिकल इसे क्रॉस कर जाएगा। तो क्योंकि पार्टिकल इसे क्रॉस नहीं कर पाते, इस, इस एक्सट्रीम पोजीशन से वो पलट जाता है, फिर इस तरफ जाने लग जाता है। तो वो पलट इसलिए जा रहा है क्योंकि फोर्स इस तरफ लग रही है, टूवर्ड्स मीन पोजीशन लग रही है, तो यही फोर्स क्या कर रहा है, उसे इधर इस डायरेक्शन में पलट देता है, वो फिर वापस किधर आने लग जाता है, इधर मीन पोजीशन की तरफ आने लग जाता है। देखो यहाँ पे वेलोसिटी का मैक्सिमम होना जरूरी है, यहाँ पे वेलोसिटी का जीरो होना जरूरी है। क्यों? देखो बच्चों, जब पार्टिकल के पास यहाँ पे मैक्सिमम वेलोसिटी होगी तभी तो वो इस मीन पोजीशन को क्रॉस कर पाएगा, क्योंकि पार्टिकल पे तो हमेशा फोर्स क्या लगेगी, पार्टिकल अगर इधर बढ़ना चाह रहा है आगे तो उस पर फोर्स इस डायरेक्शन में लगेगी, तो वो इस फोर्स के अगेंस्ट अगर आगे बढ़ना है तो उसके पास यहाँ पे मैक्सिमम वेलोसिटी होनी चाहिए, then वो यहाँ से आगे बढ़ पाएगा। तो पार्टिकल जब यहाँ से मीन से एक्सट्रीम की तरफ जा रहा होता है ना, तो उसकी वेलोसिटी घट रही होती है, डिक्रीज हो रही होती है। क्यों हो रही होती है डिक्रीज? क्योंकि बच्चों इसलिए डिक्रीज हो रही होती है क्योंकि आप इस फोर्स के अगेंस्ट क्या कर रहे हो, वो पार्टिकल इस फोर्स के अगेंस्ट क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है। तो फोर्स के अगेंस्ट अगर मोशन करेगा पार्टिकल तो उसकी वेलोसिटी डिक्रीज ही करेगी, तो यहाँ पे आकर के वो जीरो हो जाती है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे इस एक्सट्रीम पोजीशन में वेलोसिटी जीरो ही होती है, इतनी आप लोगों को नॉलेज होगी। अब देखो एक और चीज बताता हूं, जहां पे वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, यहां मीन पोजीशन में वेलोसिटी मैक्सिमम होती है ना, तो यहां पे एक्सेलरेशन क्या होता है, जीरो होता है, बस यही याद रखिए। और फोर्स भी क्या होता है, जीरो होता है। अरे इस एक्सट्रीम पोजीशन में वेलोसिटी क्या होती है, जीरो होती है ना, तो यहाँ पे एक्सेलरेशन क्या होगा, मैक्सिमम होगा, और फोर्स भी क्या होगा, मैक्सिमम होगा। यहाँ पे वेलोसिटी जीरो है तो यहाँ पे एक्सेलरेशन क्या होता है, मैक्सिमम होता है, और फोर्स भी क्या होता है, मैक्सिमम होता है। बस इतना आपको नॉलेज है, तो बाकी इससे ज्यादा कुछ भी यहाँ पे एक्स्ट्रा मतलब सीखने की जरूरत नहीं है, बस इतने पे ही क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे कह रहा है हमें, मुझे velocity acceleration, velocity acceleration and force की डायरेक्शन बतानी है। At the end A, particle कहाँ पे? एंड ए पे है, तो पार्टिकल यहाँ एंड ए पे है। तो पार्टिकल अगर एंड ए पे होगा तो उस, उस पार्टिकल अगर एंड ए पे होगा तो वेलोसिटी क्या होगी बच्चों? जीरो होगी। तो यहाँ पे आंसर लिख देते हैं, वेलोसिटी क्या होगी? जीरो होगी। तो जीरो तो ना तो पॉजिटिव होता है ना तो नेगेटिव होता है, जीरो तो जीरो ही होता है। तो यहाँ पे हमें पॉजिटिव नेगेटिव लिखने की जरूरत नहीं है, बस उसने पूछा है कि भाई at the end A particle अगर एंड ए में होगा तो हमें उसका वेलोसिटी क्या का साइन क्या होना चाहिए, तो जस्ट हमें वेलोसिटी क्या लिखना है, जीरो ही लिखना है। अब हमें एक्सेलरेशन भी बताना है, फोर्स भी बताना है। तो पार्टिकल अगर एंड ए पे होगा, यहां पे होगा, एंड ए पे होगा, तो बच्चों मैंने आपको क्या बताया था कि पार्टिकल अगर इस एंड ए पे होगा, मतलब इधर लेफ्ट हैंड साइड में होगा, तो उस पे फोर्स इसी डायरेक्शन में लगेगी और एक्सेलरेशन भी इसी डायरेक्शन में लगेगी, समझ रहे हो। अगर इस तरफ होगा, लेफ्ट हैंड साइड में होगा, तो वो एंड ए पे है, तो इधर लेफ्ट हैंड साइड में, तो उस पर फोर्स एक्सेलरेशन भी इसी डायरेक्शन में लगेगी, फोर्स भी इसी डायरेक्शन में लगेगी। तो इस वाली डायरेक्शन को हमें क्या कंसीडर करना है, पॉजिटिव कंसीडर करना है, ये हमें गिवन था। तो इसीलिए एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव हो जाएगी, फोर्स भी पॉजिटिव हो जाएगी। जब पार्टिकल यहाँ पे होगा ना तो उस पर फोर्स भी इसी डायरेक्शन में लग रही होगी, एक्सेलरेशन भी इसी डायरेक्शन में लग रही होगी, तो ये, ये वाली डायरेक्शन पॉजिटिव होती है जो कि हमें गिवन है। तो एक्सेलरेशन आपको पॉजिटिव लेना है और फोर्स भी आपको क्या लेना है, पॉजिटिव लेना है। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट। अब देखो दूसरा, एट दी एंड बी, तो जब पार्टिकल यहाँ एंड बी में होगा तो यहाँ पे जब एंड बी में मतलब एक्सट्रीम पोजीशन में होगा तो वेलोसिटी क्या होती है, जीरो होती है। तो यहाँ पे वेलोसिटी क्या हो जाएगी उसकी, जीरो हो जाएगी। दूसरा एक्सेलरेशन क्या होता है, मैक्सिमम होता है, और फोर्स भी क्या होता है, मैक्सिमम होता है। तो हमें एक्सेलरेशन फोर्स कैलकुलेट नहीं करना है, जैसे यहाँ पे मैंने कैलकुलेट नहीं किया था ना, बस उसकी डायरेक्शन बतानी है कि पॉजिटिव होगी कि नेगेटिव होगी। तो मैंने अभी आपको बताया था कि पार्टिकल जब भी इस मीन पोजिशन से राइट हैंड साइड में होगा, ये बी क्या है, मीन पोजिशन के राइट हैंड साइड में ना बी पॉइंट, तो यहां पे अगर पार्टिकल होगा तो उस पर फोर्स किधर लगेगी, इधर लगेगी, और एक्सेलरेशन भी इधर ही लगेगा। तो इस वाली डायरेक्शन को हम कैसा कंसीडर करेंगे, इस वाली डायरेक्शन को देखो ये इस तरफ है ना, तो इस वाली डायरेक्शन को हमें नेगेटिव कंसिडर करना है। तो एक्सेलरेशन भी आपका नेगेटिव होगा, फोर्स भी आपका क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो यहाँ पे एक्सेलरेशन भी आपका नेगेटिव आ गया, फोर्स भी आपका नेगेटिव आ गया। क्वेश्चन कंप्लीट। अब देखो यहाँ पे कह रहा है at the mid point of A B going towards A, particle कहां पे है, ए बी के मिड पॉइंट पे है। तो ये ए बी है, तो ए बी का मिड पॉइंट क्या हुआ, ये मीन पोजीशन हुआ। तो पार्टिकल यहां पे मीन पोजीशन में है, यहां पे पार्टिकल, ठीक है, गोइंग टूवर्ड्स ए, वो ए की तरफ जाना चाह रहा है, मतलब उसकी डायरेक्शन क्या है, टूवर्ड्स ए है। वो मीन पोजीशन में तो है लेकिन उसकी डायरेक्शन टूवर्ड्स ए है, इतना समझ में आ गया। लेकिन वो करंट मतलब वो प्रेजेंट में कहां पे है, वो यहां पे है मीन पोजीशन में। तो पार्टिकल अगर मीन पोजीशन में होगा बच्चों, पार्टिकल अगर मीन पोजीशन में होगा तो एक्सेलरेशन जीरो होगा, फोर्स भी जीरो होगा, और उसकी डायरेक्शन किस तरफ है, इस तरफ है। तो डायरेक्शन इस तरफ है, मतलब इस वाली डायरेक्शन को हमें क्या लेना है, नेगेटिव लेना है। इस वाली डायरेक्शन को हमें क्या लेना है, नेगेटिव। तो वेलोसिटी तो मैक्सिमम है, तो वेलोसिटी की हम सिर्फ डायरेक्शन बताएंगे, समझ में आ रहा है।
देखो ये सी वाला मैं यहाँ पे करा देता हूँ, सी वाले को। देखो सी वाला मैं at the mid point of A B going towards A, वो इस ए बी का जो मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट ये है, ये इसी को तो मीन पोजीशन बोलेंगे, और वो इधर ए की तरफ जाना चाह रहा है, तो यहाँ पे उसकी वेलोसिटी क्या होगी भाई, वेलोसिटी तो मैक्सिमम होगी, तो वेलोसिटी हमें कैलकुलेट नहीं करनी, बस वेलोसिटी का डायरेक्शन बताना है। तो उसको वो इस तरफ जा रहा है, तो जिस तरफ वो जा रहा है वही उसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी, तो इस वाली डायरेक्शन को हम नेगेटिव कंसिडर करते हैं, तो यहाँ पे वेलोसिटी क्या आ जाएगा आपका, नेगेटिव आ जाएगा। दूसरा हमें एक्सेलरेशन भी बताना है, तो पार्टिकल जब मीन पोजीशन में होता है तो एक्सेलरेशन जीरो होता है, तो एक्सेलरेशन भी आपको जीरो लिखना है और फोर्स भी आपको जीरो लिखना है। जीरो ना तो पॉजिटिव होता है ना तो नेगेटिव होता है, जस्ट आपको जीरो ही लिखना है, ठीक है। अब चलो सी वाला भी हो गया आपका, अब डी वाला भी कर लेते हैं। अब देखो डी वाला क्या कह रहा है, at two centimetre away from B going towards A. अब देखो यहां पे इसे इस तरीके से कर लेते हैं जैसे, ठीक है। देखो यहां पे क्या कह रहा है डी वाला, डी कह रहा है at two centimetre away from B going towards A, वो मतलब बी से टू सेंटीमीटर अवे है, बी से टू सेंटीमीटर अवे है, समझ में आ रहा है। देखो बी ये है आपका, तो बी से वो टू सेंटीमीटर अवे, तो यहां से लेकर के यहां तक मान लो टू सेंटीमीटर, यहां से लेकर के यहां तक तो फाइव है, तो इसे हमने टू सेंटीमीटर मान लिया, मान लीजिए पार्टिकल यहां पे है, ठीक है। तो at two centimetre away from B going towards A, और वो ए की तरफ गोइंग कर रहा है, मतलब ए तो ये है, मतलब उसकी डायरेक्शन ये है, इतना समझ में आ गया, उसकी डायरेक्शन ये है, ठीक है। अब देखो इससे आगे क्या करेंगे हम, अब देखिए हमें यहाँ पे वेलोसिटी भी बतानी है, एक्सेलरेशन भी बताना है, डायरेक्शन बताना है एंड फोर्स भी बताना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे जब पार्टिकल होगा वो क्वेश्चन में हमें खुद ही गिवन है कि वो ए की तरफ जा रहा है, टूवर्ड्स ए जा रहा है, तो इस वाली डायरेक्शन को मैंने आपको क्या बताया था, देखो इस वाली डायरेक्शन को हम क्या लेते हैं, नेगेटिव लेते हैं। तो वेलोसिटी का डायरेक्शन इस तरफ है, तो ये डी वाले का वेलोसिटी क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। एक्सेलरेशन भी बताना है, तो पार्टिकल जब इधर राइट हैंड साइड में होगा ना, मीन पोजीशन से राइट हैंड साइड में होगा, चाहे वो इस तरफ जा रहा है चाहे इस तरफ जा रहा है, उसमें एक्सेलरेशन हमेशा किधर लगेगी, टूवर्ड्स मीन पोजीशन लगेगी। तो ये वाली डायरेक्शन को हम क्या बोलते हैं भाई, एक्सेलरेशन भी इधर है, फोर्स भी इस तरफ है, तो इस वाली डायरेक्शन को हम क्या बोलते हैं, ये वाली डायरेक्शन को हम नेगेटिव लेते हैं। तो एक्सेलरेशन भी नेगेटिव एंड फोर्स भी आपका नेगेटिव, दोनों नेगेटिव आ गए। तो ये डी वाला भी कंप्लीट हो गया। अब देखो ई वाला कर लेते हैं। ई वाला जो पार्ट है, ई वाले में कह रहा है at three centimetre away from A, वो ए ये है, तो ए से थ्री सेंटीमीटर अवे, तो चलो ये आपका मान लो थ्री सेंटीमीटर अवे यहां पे है particle, three centimetre away going towards B, वो बी की तरफ जाना चाह रहा है, बी ये है तो उसकी डायरेक्शन ये है, इस तरफ जाना चाह रहा है। तो पार्टिकल अगर इस तरफ जाना चाह रहा है तो उसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन ये है, तो इस वाली डायरेक्शन को हमें क्या लेना है, पॉजिटिव लेना है, ठीक है। तो आपका ई का वेलोसिटी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। अब पार्टिकल, अब हमें एक्सेलरेशन भी बताना है, अब फोर्स भी बताना है, इसकी डायरेक्शन भी बताना है कि पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा। तो पार्टिकल जब यहाँ पे होगा उसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन तो ये होगी, लेकिन उस पर जो एक्सेलरेशन लग रहा होगा, एक्सेलरेशन इसी डायरेक्शन में लगेगा और फोर्स भी इसी डायरेक्शन में लगेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि पार्टिकल जब भी इस मीन पोजीशन से लेफ्ट हैंड साइड में होगा तो एक्सेलरेशन एंड फोर्स की डायरेक्शन हमेशा टुवर्ड्स मीन पोजीशन होगी। तो इस वाली डायरेक्शन को एक्सेलरेशन भी इस तरफ होगा, फोर्स भी इस तरफ होगा, इस पार्टिकल पे एक्सेलरेशन और फोर्स लग रहा होगा इस डायरेक्शन में, ठीक है, समझ में आ रहा है इतना। तो इस वाली डायरेक्शन को हम क्या लेते हैं, पॉजिटिव कंसिडर करेंगे, ठीक है।
तो एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव और ये फोर्स भी पॉजिटिव। अब लास्ट वाला है एफ वाला क्वेश्चन, तो देखो एफ और डी तो सेम टू सेम क्वेश्चन है। ये 2 सेंटीमीटर अवे था फ्रॉम बी, तो ये 4 सेंटीमीटर अवे है फ्रॉम बी। ये गोइंग टुवर्ड्स ए जा रहा है, ये भी गोइंग टुवर्ड्स ए जा रहा है। तो जो डी वाला था, डी वाला क्या था, सारे के सारे नेगेटिव थे ना, तो बस यहाँ पे क्या है, वो 4 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम बी, तो यहाँ बी ये है, तो बी से 4 सेंटीमीटर अवे वो यहाँ पे है, मतलब पार्टिकल मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक वो ये 4 सेंटीमीटर समझ लो। तो पार्टिकल यहाँ 4 सेंटीमीटर अवे है और वो गोइंग किधर कर रहा है, ए की तरफ जाना चाह रहा है, ठीक है। तो उसकी डायरेक्शन इस तरफ है, तो ये वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, ये नेगेटिव हो जाएगा। ये एफ वाला क्वेश्चन है, तो वेलोसिटी आपका नेगेटिव हो जाएगा और उसकी डायरेक्शन इस तरफ है, तो एक्सेलरेशन भी इस तरफ है, फोर्स भी इस तरफ है, राइट हैंड साइड में ना पार्टिकल, पार्टिकल मीन के इस तरफ है, तो उसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन ये है, तो उसमें एक्सेलरेशन भी इधर लग रहा होगा, फोर्स भी इधर लग रहा होगा, तो ये दोनों नेगेटिव डायरेक्शन है, तो एक्सेलरेशन भी नेगेटिव एंड फोर्स भी नेगेटिव। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है, ओके।